A very warm good evening. Welcome and namaskar to everyone present here. एक छोटी सी कहानी सुनाऊंगा मैं शुरू करने से पहले। कुरुक्षेत्र के युद्ध क्षेत्र को विशाल सेनाओं के आगमन की सुविधा के लिए तैयार किया जा रहा था। उन्होंने हाथियों का इस्तेमाल पेड़ों को उखाड़ने और जमीन साफ करने के लिए किया। वहीं पर एक पेड़ पर एक गौरैया अपने चार बच्चों के साथ रहती थी। जब उस पेड़ को उखाड़ा जा रहा था तो उसका घोंसला जमीन पर गिर गया, लेकिन चमत्कारी रूप से उसकी संतानें अनहोनी से बच गईं। लेकिन वो भी बहुत छोटे होने के कारण उड़ने में असमर्थ थी। कमजोर और भयभीत गौरैया मदद के लिए इधर उधर देखती रही। तभी उसे श्री कृष्ण को अर्जुन के साथ वहां आते देखा। वे युद्ध के मैदान की जांच करने और युद्ध की शुरुआत से पहले जीतने की रणनीति तैयार करने के लिए वहां आ रहे थे। उसने अपने छोटे छोटे पंख फड़फड़ाए और किसी प्रकार श्री कृष्ण के पास पहुंची। हे भगवान, कृपया मेरे बच्चों को बचाएं, क्योंकि लड़ाई शुरू होने जा रही है और उन्हें कुचल दिया जाएगा। <clears throat> सर्वव्यापी भगवान बोले, मैं तुम्हारी बात सुन रहा हूँ, लेकिन मैं प्रकृति के कानून में हस्तक्षेप नहीं कर सकता। गौरैया ने कहा, हे भगवान, मैं जानती हूँ आप मेरे उद्धार करता हैं। मैं अपने बच्चों के भाग्य को आपके हाथों में सौंपती हूँ। अब ये आपके ऊपर है कि वो मरते हैं या बचते हैं। गौरैया ने विश्वास और श्रद्धा के साथ कहा, प्रभु आप कैसे और क्या करते हैं वो मैं नहीं जान सकती। आप स्वयं काल के नियंता हैं, ये मुझे पता है। मैं स्वयं को परिवार सहित आपको समर्पण करती हूँ। भगवान बोले, अपने घोंसले में तीन सप्ताह के लिए भोजन का संग्रह करो। गौरैया और श्री कृष्ण के गई। दो दिन बाद शंख के उद्घोष से युद्ध शुरू होने की घोषणा हो गई। श्री कृष्ण ने श्री कृष्ण ने अर्जुन से कहा कि अपने धनुष और बाण मुझे दे दो। अर्जुन चौंक गए, क्योंकि कृष्ण ने युद्ध में कोई भी हथियार नहीं उठाने की शपथ ली थी। चुपचाप अर्जुन से धनुष लेकर कृष्ण ने एक हाथी को निशाना बनाया, लेकिन हाथी को मारकर नीचे गिराने के बजाय तीर हाथी के गले की घंटी में जा टकराया और एक चिंगारी सी निकली। अर्जुन ये देखकर अपनी हंसी रोक नहीं पाए कि कृष्ण एक आसान सा निशाना भी चूक गए। क्या मैं प्रयास करूं? उसने स्वयं को प्रस्तुत किया। उसकी प्रतिक्रिया को नजरअंदाज करते हुए कृष्ण जी ने उन्हें धनुष वापस दिया और कहा कि और कोई कार्यवाही और कोई कार्रवाई आवश्यक नहीं है। लेकिन केशव, आपने हाथी को क्यों तीर मारा? अर्जुन ने पूछा। क्योंकि इस हाथी ने उस गुरैया के आश्रय, उसके घोंसले को जो एक पेड़ पर था उसको गिरा दिया था।
कौन सी गौरैया? अर्जुन ने पूछा। इसके अतिरिक्त हाथी तो अभी स्वस्थ और जीवित है, केवल घंटी ही टूटकर गिरी है। अर्जुन के सवालों को खारिज करते हुए कृष्ण ने उसे शंख फूंकने का निर्देश दिया। युद्ध शुरू हुआ। अगले 18 दिनों में कई जानें चली गई। अंत में पांडवों की जीत हुई। एक बार फिर कृष्ण अर्जुन को अपने साथ उसी क्षेत्र में भ्रमण करने के लिए ले गए। कई शव अभी भी वहाँ हैं जो उनके अंतिम संस्कार का इंतजार कर रहे हैं। जंग का मैदान गंभीर अंगों और सिर, बेजान सीढ़ियों और हाथियों से अटा पड़ा था। कृष्ण एक निश्चित निश्चित स्थान पर रुके और एक घंटी जो कि हाथी पर बांधी जाती थी उसे देखकर विचार करने लगे। अर्जुन, उन्होंने कहा, क्या आप मेरे लिए ये घंटी उठाएँगे और इसे एक तरफ रख देंगे? निर्देश बिल्कुल स्पष्ट था, परंतु अर्जुन की समझ में नहीं आया। हाँ, ये घंटी, कृष्ण जी ने दोहराया, ये घंटी जो है, जो हाथी की गर्दन पर पड़ी थी, जिस पर मैंने तीन तीर मारा था। अर्जुन बिना किसी और सवाल के भारी घंटी उठाने के लिए नीचे झुका। जैसे ही उन्होंने इसे उठाया, उसकी हमेशा के लिए जैसे दुनिया ही बदल गई। एक, दो, तीन, चार और पांच, चार युवा पक्षियों और उसके बाद एक गौरैया उस घंटी के नीचे से निकले। बाहर निकल के माँ और छोटे पक्षी कृष्ण के जी के इर्द गिर्द मंडराने लगे एवं बड़े आनंद से उनकी परिक्रमा की। अठारह दिन पहले काटी गई एक घंटी ने पूरे परिवार की रक्षा की थी। मुझे क्षमा करें हे कृष्ण, अर्जुन ने कहा, आपको मानव शरीर में देखकर और सामान्य मनुष्यों की तरह व्यवहार करते हुए देख मैं कभी-कभी भूल जाता हूं कि आप वास्तव में कौन हैं। आइए हम भी इसी घंटी रूपी छत्र छाया के नीचे विश्राम करें जब तक हमारे लिए ये उठाई ना जाए। With these few words, I hand it over to Mr. V N Rai ji to please unmute and start his discourse. Rai sir, unmute कर लीजिए।
अच्युतं केशवं रामनारायणं कृष्णदामोदरं वासुदेवं हरिं श्रीधरं माधवं गोपिकावल्लभं जानकीनायकं रामचन्द्रं भजे। बंशी विभूषितकरा नवनीरदाभा पीताम्बरादरुणबिम्बफलाधरोष्ठा पूर्णेन्दुसुन्दरमुखा अरविन्दनेत्रा कृष्णात् परं किमपि तत्त्वं न जाने।
श्यामल कोमलांगम सीता समारोपितवामभागम् पाणौ महासायकचारुचापं नमामि रामं रघुवंशनाथम्। सौराष्ट्रे सोमनाथं च श्रीशैले मल्लिकार्जुनम् उज्जयिन्यां महाकालम् ओंकारं मल्लेश्वरम्। परल्यां वैद्यनाथं च डाकिनी भीमशङ्करं सेतुबन्धुरामेश नागेश दारुकावने। वाराणस्या विश्वेशं त्र्यम्बकं गोमतीतटे हिमालये केदारनाथं च घुष्मे च शिवालये। एतान् ज्योतिर्लिंगान् सायं प्रातः पठेत् नरः सप्तजन्म करं पापं स्मरणं विनश्यति। ब्रह्मा मुरारी त्रिपुरान्तकारी भानु शशि भूमिसुतो बुधश्च गुरुश्च शुक्रः शनिराहुकेतव कुर्वन्तु सर्वे मम मनोरथं सदा। प्रविश नगर की जय सब काजा, हृदय राखी कौशलपुर राजा। गरल सुधारि पुकरे मिताई, गोपद सिंधु अनल शीतलाई। गरुड़ सुमेर रेणु समताही, राम कृपा कर चितवा जाही। ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः। सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामया, सर्वे भद्राणि पश्यन्ति, मा कश्चित् दुर्भाग् भवेत्। ओम शांति। तो आज हम लोग बारहवें स्कंद में प्रवेश कर गए। भागवत महापुराण के अंत में आ रहे हैं हम लोग। हम्म?
सुखदेव जी कहते हैं कि कलयुग के धर्म क्या होंगे जिसमें हम लोग विहार कर रहे हैं। तो ध्यान से सुनिए, इसमें जितने सद्गुण हैं सबका नाश हो जाएगा। सत्य, अपरिग्रह, संतोष, दया, दान, धर्म, आयु, स्मरण शक्ति, सबका ह्रास हो जाएगा। जिसके पास धन होगा वो सदाचारी समझा जाएगा, गुण संपन्न। और जिसके पास शक्ति होगी वो अपने पक्ष में सारे अदालतों से निर्णय ले लेगा। यही हो रहा है आजकल। जिसके पास धन नहीं होगा वो अदालत में कोई मुकदमा जीत नहीं सकता। और वर्ण सब खत्म हो जाएंगे, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र के निशान रह जाएंगे। कहेंगे ये जनेऊ पहने हैं तो ये ब्राह्मण है, निशान से पहचाने जाएंगे, उनके गुण और स्वभाव से नहीं। सारे वर्ण, सारे आश्रम सब चौपट, कुछ नहीं रह जाएगा। जो जितना अधिक चालाक होगा उतना ही ईमानदार माना जाएगा, और जितना पाखंडी होगा उतना ही ज्ञानी माना जाएगा, और जितनी बकवास कहेगा उतनी महात्मा माना जाएगा। ये सब आप देख रहे हैं। हम्म? वानप्रस्थ वाले आश्रम में नहीं रहेंगे, बड़े बड़े आश्रम बन रहे हैं देखिए चारों तरफ, गृहस्थ से भी बड़े बड़े, उसमें सन्यासी रहते हैं, वानप्रस्थी रहते हैं। ये क्या है? ये कलयुग है। हम्म? किसान खाने बिना मरेगा, राजा प्रजा का शोषण करेगा, और प्रजा भी राजा के प्रति ईमानदार नहीं होगी। इस प्रकार कलयुग का वर्णन किया है सुखदेव मुनि ने। प्राणियों के शरीर छोटे छोटे हो जाएंगे, व्यवहार अलग हो जाएगा, विवाह शादी में संस्कार कुलीनता नहीं देखी जाएगी, बच्चे बच्ची अपने मनमानी विवाह शादी करके निकल जाएंगे, संस्कार नहीं देखा जाएगा। गाय छोटी छोटी होगी, बकरी की तरह दूध कम देंगी।
शूद्रों का राज होगा। आप देख रहे हैं रिजर्वेशन वगैरह क्या है? न वर्ण है, न आश्रम है, गुण नहीं, रिजर्वेशन। न गुण है, न संस्कार है, उसको राजा बना दो। तो कलयुग में सारे शूद्र राजा बनेंगे, राज करेंगे। अब चारों युगों का वर्णन किया है सुखदेव मुनि ने। कैसे किया है? मेरे ख्याल से इसके पहले, युगों के वर्णन से पहले युगों के प्रलय की स्थिति जान लेना ज़्यादा रुचकर होगा। चार तरह के प्रलय का वर्णन है। पहला है नित्य प्रलय। नित्य प्रलय क्या होता है? नित्य और निरंतर प्रलय हो रहा है। कैसे? नदी बह रही है, शरीर बदल रहा है, हमारे millions and trillions of cell मर रहे हैं, पैदा हो रहे हैं, हमें कुछ पता नहीं। नदी के अणु बदल रहे हैं, हमें कुछ पता नहीं। इसको कहते हैं नित्य प्रलय। लगातार प्रलय हो रहा है इस पूरे ब्रह्मांड में। क्यों? क्योंकि ten to the power twelve per second परिवर्तन हो रहा है, इसलिए हमें उसका भान नहीं होता, उसको हम महसूस नहीं करते। इसी को सुखदेव मुनि ने कहा नित्य प्रलय। दूसरा कहा है नैमित्तिक प्रलय। आपको बताया था दो चीज़ें होती हैं, उपादान कारण, नैमित्तिक कारण। निमित्त कारण, उपादान मिट्टी और निमित्त कुम्हार। तो नैमित्तिक प्रलय क्या होता है? जो किसी के नियंत्रण में हो। आपको बताया कि सृष्टि की रचना के शुरू में ब्रह्म ब्रह्म के अलावा कुछ नहीं था। वही अपने को बनाया प्रकृति और पुरुष। अव्यक्त प्रकृति में सारे गुण छिपे हुए थे समन्वय की स्थिति में, समता में। काल के क्षोभ से वे बाहर निकले सत्व रज तुम और महतत्व में समा गए।
और महतत्व से इनके अहंकार निकले, तम के अहंकार से पदार्थ बना, तन्मात्राएं, रजस के अहंकार से इंद्रियां बनी, कर्मेंद्रियां, ज्ञान इंद्रियां, और सत्व के अहंकार से अंतःकरण बना, मनचित बुद्धि अहंकार। इस तरह से सृष्टि की जो उत्पत्ति हुई वो किसी के निमित्त हुई। वो निमित्त कौन है? ब्रह्म ही उपादान कारण है, ब्रह्म ही निमित्त कारण है। ब्रह्म ही बनाया और ब्रह्म ने भी बना। बनने वाला भी ब्रह्म, बनाने वाला भी ब्रह्म। और जब ये पंचतत्व, तन्मात्राएं, अहंकार, महतत्व अपनी मूल प्रकृति में प्रवेश कर जाते हैं तो इसका नाम है नैमित्तिक प्रलय। और तीसरा है प्राकृतिक प्रलय। अब यहां पर थोड़े विस्तार में जाना पड़ेगा कि शुरू में ब्रह्म ने बनाया, क्या बनाया? अंडा बनाया। अंडे से कमल निकला, कमल से ब्रह्मा निकले, ब्रह्मा ने बारह तलों की रचना की और सारी सृष्टि की रचना की। तो ये ब्रह्मा का एक दिन कितने का होता है? हमारी सृष्टि में चार युग होते हैं। चार लाख बत्तीस हजार का कलयुग, इसका दुगना द्वापर, इसका तिगुना त्रेता, इसका चार गुना सतयुग, तैतालीस हजार पच्चीस हजार का एक चारों युग का एक यूनिट हुई। इसके हजार गुना जो होता है, हजार गुना चतुर्युगी का ब्रह्मा का एक दिन होता है। हाँ, और उतने ही उनकी एक रात होती है। ब्रह्मा के दिन और रात चतुर्युगी होती है। तो जब ब्रह्मा की रात होती है तो उसी को कहते हैं नैमित्तिक प्रलय, क्योंकि निमित्त के अंदर ब्रह्मा की रचना हुई थी। ब्रह्मा सो जाते हैं और उसमें सारे लोक लय हो जाते हैं, सारी सृष्टि लय हो जाती है, और जब जगते हैं तो सब प्रकट होते हैं। तो ये कहते हैं नैमित्तिक प्रलय, और इसी को कहते हैं सर्ग।
जब ब्रह्मा ने रचना की, सृष्टि की, तो उसको शुरू शुरू में जो उत्पत्ति हुई इसका नाम सर्ग है। पुरुष, प्रकृति, तीन तत्व, काल के क्षोभ से महतत्व, अहंकार, पांच तन्मात्राएं और फिर आगे विस्तार, इसको सर्ग कहा गया। और उसके बाद ये प्रलय की स्थिति आती है। प्रलय के बाद प्राकृतिक प्रलय तीसरा कब होता है? जब ब्रह्मा जी का सौ दिन हो जाता है तो प्राकृतिक प्रलय होती है। उस प्राकृतिक प्रलय में क्या होता है? ये सारी की सारी सृष्टि लीन हो जाती है। कैसे लीन होती है? इसके पहले मैंने आपको बताया था, सृष्टि के उत्पत्ति का और सृष्टि के लीन होने का क्रम बहुत ही साइंटिफिक है। अब प्राकृतिक प्रलय कैसे होगी? जैसे सृष्टि बनी उसकी रिवर्स डायरेक्शन में चलेगी। एंड में क्या बना? तामसिक अहंकार से सारे पदार्थ बन गए, सारे पदार्थ बन गए, राजसिक से इंद्रियां बन गई, सात्विक से अंतःकरण बन गए, सारे पशु पक्षी मनुष्य जानवर नदी घोड़ा सबकी उत्पत्ति हो गई, सारी सृष्टि बन गई। अब जब प्राकृतिक प्रलय होगी तो सबसे पहले वो जाएगा जो एंड में आया था। एंड में क्या था? पहले आकाश बना, आकाश से वायु बनी, वायु से अग्नि, अग्नि से जल, जल से पृथ्वी। तो सबसे पहले पृथ्वी तत्व का नाश होगा। कैसे नाश होगा? पृथ्वी माने सॉलिड, पृथ्वी में रस है, मनुष्यों में रस है, वनस्पतियों में रस है। हाँ? जब तक ये रस है तब तक इनका एग्जिस्टेंस है। कैसे नाश होगा? हजारों वर्षों तक हजारों सूर्य एक साथ उदय होकर के जलाएंगे, कोई वर्षा नहीं होगी, कोई अन्न की उत्पत्ति नहीं होगी, खाने बिना सब मर जाएंगे। और उसी समय संकर्षण भगवान अपने फन से विष उगलेंगे और सारे बारहों लोक को जलाएंगे और तेज हवाएं चलेंगी, तो सारा ब्रह्मांड जल करके खाक हो जाएगा, धुआं और धूल। उसके बाद क्या होगा?
महान बादल उमड़ेंगे और हाथी के सूंड की तरह बारिश करेंगे और ये सारा जितना था सबका रस गंध खींच लेंगे, पृथ्वी का गंध। जब सारे तत्वों की गंध मिट गई तो पृथ्वी जल में परिणत हो गई। चारों तरफ जल ही जल, जल ही जल, जल ही जल, जल ही जल, जल ही जल बादल कर रहे हैं। और जल का जो रस है उसको अग्नि तत्व खींच लेगा। तो जब जल का रस खत्म हो जाएगा तो जल अपने कारण अग्नि में चला जाएगा स्वरूप में, और वायु स्वरूप को, को खींचेगी तो अग्नि अपने कारण वायु में मर्ज हो जाएगी, और आकाश वायु के स्पर्श को खींचेगा तो वायु अपने कारण शब्द में विलीन हो जाएगी। और ये अहंकार जो है इस शब्द को ले लेगा जहां से आया था ये शब्द, ये भी विलीन हो जाएगा, कोलैप्स हो जाएगा पूरा ब्रह्मांड। अहंकार महतत्व में चला जाएगा, महतत्व तीन तत्वों में चला जाएगा, तीन तत्व मूल प्रकृति में चली जाएंगी, सब कुछ शांत हो जाएगा। न काल है, न समय है, न गणना है, न गुण है, सब खत्म। इसको कहते हैं प्राकृतिक प्रलय। तो मैंने आपको नित्य प्रलय, नैमित्तिक प्रलय और प्राकृतिक प्रलय का वर्णन किया। अब सबसे इंपॉर्टेंट जो है आत्यंतिक प्रलय है। ये क्या होता है, इसको ध्यान से समझिए। जैसे दीपक है, नेत्र है और रूप है, इन तीनों की सत्ता तभी तक है जब तक प्रकाश है। हर लकड़ी के अंदर अग्नि है, लकड़ी बनती बिगड़ती है, अग्नि अपनी जगह पर है, उसमें कोई विकार नहीं अग्नि में। उसी तरह सारे पदार्थ, सारे जीव बनते बिगड़ते रहते हैं, लेकिन उनका अधिष्ठान आत्मा निर्विकार है, जस की तस रहती है, कोई परिवर्तन नहीं।
जैसे सूत से सारे वस्त्र बनते हैं, वस्त्र न भी रहे तो सूत रहेगा, लेकिन अगर सूत नहीं रहेगा तो वस्त्र नहीं बन सकते। समझिए? तो ब्रह्म तत्व से सारा संसार बना है, हर एक में ब्रह्म तत्व समाया हुआ है। कोई चीज नहीं पूरे ब्रह्मांड में जिसमें ब्रह्म तत्व न हो, कोई वस्त्र नहीं जिसमें सूत न हो, कोई घड़ा नहीं जिसमें मिट्टी न हो। तो ब्रह्म तत्व सब में विद्यमान है। जैसे वस्त्र में सूत है, उसी तरह पूरी सृष्टि के हर एक चीज में ब्रह्म तत्व है। वस्त्र न रहने पर भी सूत है, सृष्टि न रहने पर भी ब्रह्म तत्व है। हमारी तीन अवस्था, जागृत, स्वप्न और सुसुप्ति, इन तीनों में ब्रह्म तत्व है और उनके बियॉन्ड तुरीया अवस्था, उसमें भी ब्रह्म तत्व है। अब ये गूढ़ तत्व समझने की कोशिश करिए। सूर्य से बादल बनता है, सूर्य की गर्मी से समुद्र का पानी बादल में परिवर्तित हो जाता है और बादल सूर्य को ढक लेता है। सूर्य का अंश ही है नेत्र। नेत्र को बादल नहीं, सूर्य नहीं दिखता क्योंकि बीच में बादल आ गया। ये बादल किसने बनाया? सूर्य ने। बादल को प्रकाशित किसने किया? सूर्य ने। और बादल का अंश नेत्र जो है सूर्य को नहीं देख सकता क्योंकि सूर्य ने बीच में एक आवरण बना दिया। इसी तरह ब्रह्म ने, जैसे सूर्य ने बादल बनाया और उसको प्रकाशित किया, ब्रह्म ने अहंकार बनाया और उसको प्रकाशित किया। जैसे सूर्य का अंश नेत्र सूर्य को नहीं देख सकता क्योंकि बीच में बादल है, उसी तरह ब्रह्म का अंश जीव ब्रह्म को नहीं देख सकता क्योंकि बीच में अहंकार है। जब बादल छिन्न भिन्न हो जाता है तो नेत्र से सूर्य का दर्शन होता है। इसी तरह जब अहंकार छिन्न भिन्न हो जाता है तो जीव से परमात्मा का दर्शन होता है। इस अहंकार को छिन्न भिन्न होने की प्रक्रिया का नाम है आत्यंतिक प्रलय।
आत्यंतिक प्रलय के द्वारा ही ब्रह्म का दर्शन हो सकता है, अन्यथा नहीं। और हम सक्षम नहीं है इसमें। ढूंढिए अपने को। किसी ने गाली दिया, हमको क्रोध आया क्यों? क्योंकि अहंकार कहता है कि गाली नहीं, हमारी प्रशंसा करो। अहंकार ही तो है। अहंकार ज़ीरो होता तो गाली का क्या फ़र्क पड़ता है? या गाली ऐसी भाषा में दी जा रही है जो हमें समझ में नहीं आ रही है, तब भी फ़र्क नहीं पड़ता। तो हमारी वृत्तियाँ, हमारी चित्त की वृत्तियाँ 24 घंटे काम कर रही हैं। क्यों? वहाँ संस्कार पूर्व जन्मों का बैठा हुआ है और वो 180 डिग्री निकलता है, उसको कोई रोक नहीं सकता। तो इसका एकमात्र उपाय क्या है? वैसे तो तीन उपाय कहे गए हैं, ज्ञान, कर्म और उपासना, भक्ति। लेकिन चार युगों में चार तरह की पद्धति का वर्णन किया गया। सतयुग, त्रेता, द्वापर, कलयुग। शुरू शुरू में सतयुग था। क्या विशेषता थी? सत्य, तप, दया और दान, ये चारों हंड्रेड परसेंट इंटैक्ट थे सतयुग में। सत्य माने ब्रह्म। ब्रह्म दयालु है, दानी है, तपस्वी है। इसलिए सतयुग में सभी पुरुष कैसे थे? निरोग थे, स्वस्थ थे, ज्ञान संपन्न थे, सात्विक गुणों से भरे हुए थे, दैवी गुणों से संपन्न थे, किसी चीज़ की कमी नहीं थी। लेकिन इस धर्म के चार जो अवयव हैं, इनके ठीक विपरीत अधर्म के चार अवयव होते हैं। सत्य का असत्य, दया का हिंसा, दान की तृष्णा, तप का कलह, ये चारों विपरीत दिशा में चलते हैं। ये चारों प्रभाव अपना डालने की कोशिश करते हैं। जब ये इतना सफल हो जाते हैं कि सत्य का वन फोर्थ खत्म हो गया, व्रत का वन फोर्थ तप का खत्म हो गया, दया का वन फोर्थ खत्म हो गया, दान का वन फोर्थ खत्म हो गया, तो त्रेता युग आ गया। सतयुग में कोई वेद पुराण कुछ नहीं था, क्योंकि सब ब्रह्ममय थे, किसी चीज की जरूरत नहीं थी। 25% अंश धर्म का खत्म हो जाने से त्रेता युग आया, क्योंकि धर्म का ह्रास हो गया। सतयुग के प्राणी किसी से बैर नहीं करते थे, सब समता में रहते थे, मित्र भाव से रहते थे, सबके प्रति दया थी, सबके प्रति सहिष्णुता थी। त्रेता में वन फोर्थ क्वालिटी खत्म हो गई, सुख और भोग आ गया, पारलौकिक भोग, लौकिक भोग। अभी भी धर्म जो है बचा हुआ है, उसकी वजह से वर्ण व्यवस्था बची हुई थी। ब्राह्मण सबसे श्रेष्ठ था, गुरु सबसे श्रेष्ठ था, धर्म में सबकी आस्था थी। कालांतर में अधर्म ने और प्रभाव दिखाया तो धर्म के आधे आधे पार्ट रह गए। सत्य का आधा रह गया, तप का आधा रह गया, दया का आधा रह गया, दान का आधा रह गया। द्वापर युग आ गया। फिफ्टी परसेंट धर्म अभी भी था, इसलिए वर्ण व्यवस्था में ब्राह्मण और क्षत्रिय का महत्व था द्वापर युग में।
जब ये अधर्म अपना प्रभाव और बढ़ाया तो तीन चौथाई धर्म नष्ट हो गए। तीन चौथाई सत्य चला गया, एक चौथाई सत्य रह गया। तीन चौथाई तप चला गया, एक चौथाई तप रह गया। तीन चौथाई दया चली गई, एक चौथाई रह गई। तीन चौथाई दान चला गया, क्या आ गया कलयुग? वर्ण व्यवस्था ध्वस्त। क्या ध्वस्त हो गई? आप देखिए आज की स्थिति। ब्राह्मण केवल जनेऊ से पहचाना जाएगा, गुण और कर्म से नहीं। केवल द्विवेदी, पांडे ये कह के ब्राह्मण जाना जा रहा है, उसके अंदर कोई गुण नहीं है ब्राह्मण के। सब अपने अपने सांकेतिक चीजों से पहचाने जा रहे हैं, उनके इंट्रेंसिक गुण और स्वभाव नष्ट हो गए, वर्ण व्यवस्था खत्म हो गई, विवाह व्यवस्था खत्म हो गई, संस्कार व्यवस्था खत्म हो गई। बच्चे मनमानी शादी कर रहे हैं, माता पिता की नहीं सुनते हैं, रंग रूप देख के कर रहे हैं, शील स्वभाव गुण देख के नहीं, संस्कार देख के नहीं। माता पिता को तिलांजलि दे करके साले साली की बात सुनते हैं। ससुराल ज्यादा प्यारी हो गई, घर वाले दुश्मन हो गए। स्त्री को भी लज्जा से कोई मतलब नहीं, कटु शब्द बोलने लगी, परिवार में कलह, झंझट, ये सब कलयुग में आ गए। और वर्ण व्यवस्था कि शूद्र ही राजा बनेगा। देख रही है आप क्यों कह रहे हैं शूद्र? क्योंकि राजा का धर्म क्या था? जा सुराज प्रिय प्रजा दुखारी, सो नृप अवश्य नरक अधिकारी। और आज के राज में क्या है? प्रजा को चूसो, धन कमाओ, जितने राजा हैं वो रिच हैं, प्रजा गरीब है, मर रही है। ये कलयुग है, अपना गुण दिखा रहा है, कलयुग अपना गुण दिखा रहा है। अब सुखदेव महाराज ने कहा कि देखो, चारों युगों में चार तरह की गुण दिखाई दिए। सतयुग में सत्व की प्रबलता थी, सात्विक गुण थे चारों तरफ।
Treta Yug में सात्विक और राजसिक, द्वापर में राजसिक और थोड़ा तामसिक, कलयुग में तामसिक। तामसिक गुणों की बहुलता होगी। भय, निद्रा, आलस्य, असहिष्णुता, हिंसा, कला, द्रोह, क्रोध, मोह, लोभ, मत्सर, लव, सब, सबकी आर्मी चलेगी। अब सुखदेव मुनि ने यह भी बताया कि इन चारों युगों में हमारे उत्थान के लिए क्या करना चाहिए। तो Satyug में कहा ध्यान से उत्थान हो गया, त्रेता में कहा यज्ञ से उत्थान हो गया, द्वापर में कहा योग और पूजा से उत्थान हो गया। कलयुग सबसे बढ़िया युग है, ऐसा बढ़िया कोई युग नहीं है। कलयुग केवल नाम आधारा, सुमिर सुमिर नर उतरई पारा। भगवान के लीला गुण धाम का वर्णन, संकीर्तन, श्रवण, मनन इतने ही काफी है बस। क्योंकि जब भगवान के गुणों का वर्णन, मनन, संकीर्तन होता है तो भगवान हृदय आकाश में आकर के बैठ जाते हैं। और जब बैठ जाते हैं तो जैसे सोना और आग एक तरह रहेंगे तो आग सोने के मल को नष्ट कर देगी, तो भगवान हमारे जन्म जन्म के कलमश को जला देंगे, भस्म कर देंगे। इसलिए कलयुग का सबसे बड़ा गुण है कि सबसे अच्छा युग है। लेकिन जो मनुष्य होंगे वो इस रास्ते पर कभी नहीं चलेंगे। कलयुग में नाम कीर्तन नहीं करेंगे, भगवान के विमुख तर्क देंगे, आर्गुमेंट देंगे कि धर्म कुछ नहीं होता, हम ही धर्म है। जिसके पास शक्ति है वो सब कुछ करेगा, जिसके पास धन इकट्ठा किया है वो सब कुछ करेगा, किसी की नहीं सुनेगा, न वर्ण की, न आश्रम की, न साधु की, न संत की। तो है तो बहुत अच्छा युग, लेकिन मनुष्यों की करनी ऐसी है कि वो तो दूसरी दिशा में जा रहे हैं, 180 डिग्री। जाना चाहिए भगवान का कीर्तन, मनन, श्रवण, और वो क्या कर रहे हैं? चोरी, फिसाद, लंपट। ब्राह्मण क्या कर रहा है? झूठ मूठ कुंडली लेके बैठा हुआ है, पैसा ऐंठ रहा है। बताओ, द्रोणाचार्य के बच्चों को पीने के लिए दूध नहीं था, इतने बड़े आचार्य, इतने बड़े कुल के लोगों को शिक्षा दी। आज के युग में देखो क्या हो रहा है, बड़े बड़े आश्रम बना के बैठे हुए हैं, करोड़ों, किसी चीज की कमी नहीं है। ये ब्राह्मण है, ये कलयुग है। हम्म, ये कलयुग है। करना क्या चाहिए? भक्ति। और करते क्या है? भोगती, भोग, सारी सृष्टि का भोग करो। सब हमारे लिए बनी। अरे भाई, सृष्टि तुम्हारे लिए बनी थी तो तुम जिंदगी में 360 करोड़ की मुफ्त में ऑक्सीजन फूंक जाते हो, तुमने सृष्टि को क्या दिया? उसके ऊपर से और चूसते हो। कभी सोचा कि क्या दिया? कुछ नहीं दिया। तो ये चार तरह के प्रलय के वर्णन के बाद सुखदेव जी महाराज का अंतिम उपदेश परीक्षित को सुनिए, क्योंकि जिस समय भगवान कृष्ण का प्रस्थान हो गया उसी समय कलयुग का आगमन हो गया। अब परीक्षित महाराज को तो सातवें दिन तक्षक नाग जो आएगा और डसेगा, तो आखिरी उपदेश उन्होंने क्या किया? आखिरी उपदेश में यही कहा कि न तुम्हारा जन्म होता है न तुम्हारी मृत्यु होती है। कैसे? जैसे एक बीज से अंकुर होता है, अंकुर से बीज होता है, बीज से अंकुर होता है, अंकुर से बीज होता है, ये प्रक्रिया लगातार चलती रहती है। हाँ? इसी तरह से एक जीव से दूसरा जीव, तीसरा जीव, ये चलता रहेगा। विकारों भरा आत्मा ही जीव है। जब अपने को हम शरीर मान लेते हैं और मन, इंद्रियाँ, बुद्धि सबको अपना मान लेते हैं, तो अहमता ममता ही माया है और कुछ नहीं। सुखदेव जी कहते हैं परीक्षित, माया को त्याग दो। कैसे त्याग दो? जैसे उदाहरण दिया, आत्यांतिक प्रलय, ब्रह्म ने अहंकार बनाया, ब्रह्म ने अहंकार को प्रकाशित किया, और ब्रह्म का ही पार्ट जीव है, बीच में अहंकार की वजह से ब्रह्म दर्शन नहीं हो रहा है। अहंकार को जला दो।
अहंकार को जला करके ब्रह्म में स्थित हो जाओ तो वहां न कोई मृत्यु है न जन्म है। मृत्यु और जन्म इस अहंकार का है, इस शरीर का है, उस आत्म तत्व का मृत्यु जन्म नहीं है। इसलिए अब तुम जब स्थित हो जाओगे उसमें तो तक्षक आएगा, तुम्हारे शरीर को भस्म करेगा, तुम थोड़ी मरोगे, तुम तो ब्रह्म में स्थित हो गए। सातवें दिन तक्षक चला, परीक्षित को डसने के लिए जब तक्षक चला तो बीच में एक ब्राह्मण जी मिले, कश्यप। उनकी विशेषता ये थी कि सर्पों के विष को उतार देते थे अपने मंत्र से। अब आपको ये चीज बड़ी आचंभित लगेगी और मैंने एक्सपीरियंस किया। 62 में मैं फर्स्ट ईयर में था आईआईटी बॉम्बे में, अपने गांव गया, गंगा के किनारे हमारा गांव है। वहां बाहर मैं सो रहा था, मुझे सांप काट लिया और मैं बेहोश हो गया, विष चढ़ गया। और बगल के गांव से सांप का विष उतारने वाला लाया गया था और पूरी रात बारिश होती रही और लोग पूरी रात हमारे ऊपर पानी छिड़कते रहे, हमें होश नहीं आया। और वो सांप का विष उतारने वाला आया, हमारी पीठ पर थाली चिपका दी, चिपक गई, मंत्र पढ़ता रहा। और जैसे जैसे मंत्र पढ़ता रहा वैसे वैसे जब हमें विष काटा था तो आ, आपको बताया क्या अनुभव था, ऐसा लगा कि अंदर आग लग गई, सारा शरीर जल गया। उसका रिवर्स होने लगा, आग बुझने लगी, शांत होने लगी। इस उंगली में काटा था, पहले तो मेरे कजिन ने उंगली को ही काट के खून निकाल दिया था, इस उंगली में काटा था। और वो जब तक मंत्र पढ़ता रहा सारे शरीर में चेतना आने लगी, हर जगह शांत हो गई वो जो अग्नि थी। एंड में यहां तक आई वो चेतना इस उंगली में, मुझे पूरा होश आ गया। तब मैंने पूछा मैं कहाँ हूं, लोगों ने बताया हमें सांप काटा था। तो ये विद्या है, साक्षात मैंने अनुभव किया है। लेकिन उस आदमी ने किसी को ये विद्या नहीं दी, मर गया, अपने साथ ले गया। क्यों? बोला जिसको देंगे मिसयूज करेगा तो ये विद्या जो है हमारी खत्म हो जाएगी, जो भी मिसयूज कर देगा विद्या खत्म।
तो परीक्षित जी कह रहे हैं कि डांस डसेगा और वो कश्यप ब्राह्मण को तक्षक ने धन उधर दे करके रोक दिया। ब्राह्मण का वेश धारण करके और परीक्षित जी को डस दिया। परीक्षित जी मर गए, उनका शरीर मर गया, क्योंकि परीक्षित जी तो स्थापित हो गए थे ब्रह्म तत्व में। परीक्षित जी नहीं मरे, उनका शरीर। और देखते देखते हाहाकार मच गया। उनके पुत्र जन्मेजय को मालूम पड़ा कि हमारे पिता को तक्षक ने काट दिया है, पिता की मृत्यु हो गई। जन्मेजय ने प्रतिज्ञा किया कि धरती पर जितने सांप हैं सबको स्वाहा कर देंगे। उसने यज्ञ का विधान बनाया, ऋतुओं को बुलाया और बोला, आहुति में सारे सांप डालो। सारे सांपों की आहुति पड़ने लगी। ये भी एक विद्या है, मंत्र विद्या आकर्षण करती है, चला आता है। आकर्षण करके सभी आए, जैसे पतंगे जो है दीपक को देख करके आकर्षित होकर के अपने को खत्म कर देते हैं। मंत्र विद्या भी आकर्षण की शक्ति होती है। सारे सांप आए, अग्निकुंड में गिर रहे हैं। तक्षक को पता चला तो वो भाग करके इंद्र के पास चला गया। इंद्र ने उसको छिपा लिया। सारे सांप आए, तक्षक नहीं आया। जन्मेजय ने पुरोहितों से पूछा, तक्षक क्यों नहीं आ रहा है? उन्होंने ध्यान लगाया, बोला, तक्षक इंद्र की शरण में है। जन्मेजय ने कहा कि आपकी विद्या में तो ताकत है किसी को भी बुलाने की, इंद्र सहित तक्षक को आमंत्रित करो। मंत्र पढ़ा आमंत्रित करने का। जब ये पता चला तो इंद्र बृहस्पति के पास गिड़गिड़ाए। देवताओं के गुरु बृहस्पति आ गए जन्मेजय के पास, व्याख्यान दिया। क्या व्याख्यान दिया? बड़ी गूढ़ तत्व। ऋषिपुत्र ने श्राप दिया, श्रृंगी ने श्राप दिया कि मेरे पिता के गले में मर, मरा हुआ सांप डाले हो, इसलिए सातवें दिन तक्षक नाग तुम्हें डसेगा, तुम्हारी मृत्यु होगी। श्राप दिया, तक्षक आया, डसा, मृत्यु हुई। उसके बाद जन्मेजय जी ने सर्पों का यज्ञ किया, सारे निरपराध सर्प भी उसमें भस्मीभूत हुए। अब बृहस्पति जी कह रहे हैं, जन्मेजय, ये सब महामाया का खेल है, भगवान की माया नहीं।
ये सब रचना रची थी। परीक्षित से प्यास लगने के बहाने आश्रम में गए, मरा सांप डाला माया है। श्रृंगी ऋषि ने श्राप दिया, माया है। सांप डसा, माया है। तुमने निरपराध सांपों को वध किया, माया है। जन्मेजय, इस दुनिया में अपने कर्मों के अलावा कोई न सुख देता है न दुख देता है। शब्द प्रारब्ध कर्म ही सब परिणित होते हैं एक्शन में। कोई डूब के मरता है, कोई सांप से मरता है, कोई अग्नि से मरता है, कोई रोग से मरता है। ये सब खेल प्रारब्ध कर्मों का है। प्रारब्ध में लिखा हुआ है, काहू न कोई सुख दुख कर दाता, निजकृत कर्म भोग सब भ्राता। बृहस्पति जी ने उपदेश दिया जन्मेजय जी को कि प्रारब्ध का कर्म है। और फिर उपदेश क्या दिया? वही उपदेश दिया ब्रह्म निरूपण का, कि जैसे सूर्य ने बादल को क्रिएट किया और बादल को प्रकाशित किया और अपने अंश नेत्र से अपना दर्शन नहीं करा पाया, उसी तरह ब्रह्म ने अहंकार पैदा किया, अहंकार को प्रकाशित किया, अपने अंश जीव को अपने दर्शन में बाधित किया। इसका एकमात्र उपाय है अहंकार को भस्म कर देना, छिन्न भिन्न कर देना। इसलिए यज्ञ बंद करो। तुमने सर्वनाश किया है, निरपराध सर्पों का नाश किया है, तब करो, जाओ। बंद हो गए उपदेश दे करके। परीक्षित को तो परम गति मिल गई। जन्मेजय जी को बृहस्पति जी ने उपदेश दिया और वो उपदेश के द्वारा अपना रास्ता बदल दिए। बाद में और कुछ कहा है कि भगवान की सब माया है। पराशर और सत्यवती से वेद व्यास को पैदा करना भी भगवान की माया ही थी। वेद व्यास नदी पार कर रहे थे, सत्यवती से बोले तुम्हें तुम तुम्हारे द्वारा, पराशर मुनि ने कहा तुम्हारे द्वारा पुत्र की उत्पत्ति करेंगे। क्यों? ग्रह नक्षत्र ऐसे हैं कि वो पुत्र भगवान का ही साक्षात रूप होगा। वेद व्यास, ये सब भगवान की माया है, क्योंकि भगवान ने ही वेद व्यास के रूप में जन्म लिया। भगवान ने सारे मंत्रों से निकाल करके चार वेदों की रचना करवाई वेद व्यास से।
ये सब माया है। माया के द्वारा भगवान इस पूरे सृष्टि की रचना करता है, विध्वंस करता है। अब इसके बाद इस स्कंद में एक बड़ी रोचक कथा आती है। आप सभी लोग जानते हैं कि सृष्टि में सात लोग अमर हैं, उनमें से एक मार्कंडेय ऋषि भी है। तो मार्कंडेय ऋषि की कहानी आती है कि ये अमर हैं। तो उस मार्कंडेय ऋषि की कहानी में पूछा कि कैसे अमर है, ये तो आज भृगुवंशी आज भी हैं, कैसे अमर है, अमर कैसे हैं ये? तो इनकी कहानी ये आती है, मृकंड ऋषि के पुत्र थे मार्कंडेय ऋषि। मार्कंडेय ऋषि जब से पैदा हुए तब से जितने विधि विधान थे शास्त्रानुसार उनका जन्म संस्कार हुआ, यज्ञोपवीत हुआ, शास्त्रों का अध्ययन कराया गया, सब चीज का ज्ञान कराया गया, और वो ब्रह्मचारी बन गए, आजीवन ब्रह्मचारी। भगवान में आस्था जग गई, रात दिन भगवान में लगे रहे, लगे रहे इतना कि छह मनवंतर बीत गए। अब मनवंतर क्या होता है ये भी समझ लीजिए। मैंने आपको सृष्टि का वर्णन सुनाया, नित्य प्रलय, नैमित्तिक प्रलय, प्राकृतिक प्रलय। प्राकृतिक प्रलय तब होता है जब सारी सृष्टि का लय हो जाता है। और मनवंतर क्या होता है? मनु बने, देवता बने, मनु के पुत्र बने, सप्तऋषि बने, ये सब मिलकर के मनवंतर बना है। ये कैसी सृष्टि है? मानसिक सृष्टि है, मानसिक सृष्टि सारी। तो इस तरह छह मनवंतर बीत गए, कई करोड़ों साल, और मार्कंडेय ऋषि ध्यान में मग्न। जब कोई ऋषि महान तपस्या करने लगता है तो डर किसको लगता है? देवताओं के राजा इंद्र को। इंद्र को पता लगा कि छह मनवंतर हो गए, सातवें मनवंतर में मार्कंडेय ऋषि प्रवेश कर गए हैं अखंड समाधि में।
तो इंद्र ने जाल रचा। क्या जाल रचा? कामदेव, बसंत, अप्सरा, गंधर्व, लोभ, मोह, सबकी सेना बनाई और इस सेना को बोला, जा करके मार्कंडे ऋषि पर चढ़ाई करो, विजय प्राप्त करो। कैलाश के उत्तर में पुष्पभद्रा नदी के किनारे मार्कंडे ऋषि ध्यान में मग्न है। आश्रम रमणीय है, मंद सुगंध हवा हमेशा चल रही है, भंवरे गुंजार कर रहे हैं और ऋषियों का भी आश्रम है। पेड़ पौधे फल फूल से भरे पड़े हैं। सेना पहुँच गई वहाँ, दूर से ही देखा मार्कंडेय ऋषि तो ध्यान में मग्न है। सेनापतियों ने विचार किया, क्या किया जाए। गंधर्वों को भेजा स्तुति गान, सुंदर सुंदर गंधर्व फेमस है गान गाने के लिए, ऐसा गाएँगे कि आपके मन को मोहित कर लेंगे। अप्सराएँ डांस करने के लिए फेमस है, ऐसी डांस करेंगी कि आपको मोहित कर लेंगी। चारण लोग, सिद्ध लोग सब गए वहाँ। फिर बसंत ऋतु पैदा कर दी। कामदेव ने देखा कि नहीं, ऐसे काम नहीं बनेगा। फूलों की धनुष पर बाण चढ़ाया कामदेव ने, पाँच मुंह वाला बाण प्रयोग किया। ये सारी की सारी सेना जाकर के भस्म हो गई, जैसे सूर्य के सामने जो चीज आए भस्म हो जाए। कामदेव वापस रिपोर्ट किया इंद्र को, इम्पॉसिबल, कोई जीत नहीं सकता। ऐसी तपस्या, ऐसी घोर तपस्या, सब थक गए। भगवान नर और नारायण रूप में प्रकट हुए। बोले, मैं, हम लोग संतुष्ट हैं तुम्हारी आराधना से, वर मांगो। मार्कंडेय ऋषि ने कहा, हमें कुछ नहीं चाहिए, किसी चीज की इच्छा नहीं है। यही तो असली भक्त होता है। जो मांग ले वो तो भिखमंगा है, वो भक्त थोड़ी है। भगवान कहते हैं लेकिन मैं तो देने के लिए आया हूं तुम्हें, तुम्हें कुछ न कुछ मांगना ही पड़ेगा। तो मार्कंडेय ऋषि ने कहा अच्छा तो मैं आपकी माया का दर्शन करना चाहता हूं। भगवान बोले ठीक, माया का दर्शन होगा। अंतर्ध्यान हो गए भगवान। मार्कंडेय ऋषि अपनी पुष्प भद्रा नदी के किनारे ध्यानस्थ हो गए। एज यूजुअल बड़ी जोर से आंधी चली, आवाज निकली, बादलों की गड़गड़ाहट, बिजली कड़की। आंख खोला तो देखा महाभयंकर प्रलय हो रहा है, चारों तरफ पानी ही पानी, सब चीज डूब गया, सारा लोक डूब गया। उसी में ये भी तैरते उतरा रहे हैं, थपेड़े खा रहे हैं लहरों के, घड़ियाल मगरमच्छ सब परेशान हो रहे हैं, चारों तरफ जल ही जल, भागे फिरे जा रहे हैं अपने को बचाने के लिए, कहीं स्थान नहीं मिल रहा है। तब देखा कि महाप्रलय समुद्र के बीच में एक छोटा टीला है पृथ्वी का, उस पर एक बरगद का पेड़ है ईशान कोण में। बरगद के हरे हरे पत्ते, लाल लाल फल, और पत्तों के दोने में एक छोटा सा बालक किलकारी मार रहा है, शिशु। आश्चर्यचकित हो गए, इस महाप्रलय में ये बालक कहां से आ गया, ये क्या कर रहा है? सोचे चलो बालक से पूछा जाए। जैसे ही बालक के पास गए, बालक की सांस से ये उसके उदर में चले गए और उदर में सारा ब्रह्मांड देखा। जैसे अर्जुन ने विराट रूप देखा और यशोदा ने कृष्ण के मुंह में देखा, वो सब कुछ अंदर दिखा, सब कुछ, नदी, पहाड़, उनका आश्रम, उनकी नदी, ऋषियों का आश्रम, सारी सृष्टि, मुनि, चारण, सिद्ध, सब कुछ अंदर देखा। आश्चर्यचकित हो गए।
उसके बाद सांस से शिशु ने बाहर निकाला उनको, तो बाहर देखा शिशु वैसे ही बैठा हुआ है, मुस्कुरा रहा है उनकी तरफ देख करके। आराधना की। हम्म? तो भगवान ने कहा था ना माया दिखाएंगे, माया दिखा रहे हैं, अंतर्ध्यान हो गए। और फिर वो वहीं मिले जहां अपने आश्रम में ध्यान लगा के बैठे थे। बैक टू पवेलियन, कुछ नहीं, जैसे सपना देखते हैं। भगवान को प्रणाम किया, तेरी लीला देख ली मैंने। ध्यानस्थ हो गए, ध्यान में ऐसे हो गए जैसे कोई पत्थर हो, समुद्र की लहरें शांत होके जैसे बैठ जाती हैं। उसी समय देवों के महादेव शंकर पार्वती के साथ बैल पर सवाल होकर के पहुंचे वहां। पार्वती ने देखा, भगवान ये तो सिद्ध पुरुष लग रहे हैं, शांत, ऐसा शांत पुरुष तो मैंने देखा नहीं, इनका दर्शन करने चाहिए, संतों का दर्शन दुर्लभ होता है। पार्वती और शिव जी आए, ये तो पत्थर बन चुके थे, समाधि में थे। शिव जी उनके अंदर प्रवेश कर गए। प्रवेश कर गए तो मार्कंडे जी घबरा करके देखने लगे, स्तुति किया, प्रणाम किया, वंदना किया, ध्यान खुला, देखा सामने शिव जी और पार्वती जी। पूजा की, अर्चना की, वंदना की, आसन पर बैठाया, पैर पखारा, जलपान किया। शिव जी ने कहा वर मांग लो, एज यूजुअल, कुछ नहीं चाहिए। पार्वती से बोले देखो भक्तों की यही पहचान होती है, भक्तों को कुछ नहीं चाहिए। और फिर शिव जी ने कहा देखो भगवान भी भक्त के दर्शन करने चाहते हैं, दुर्लभ है संत का दर्शन। आज वो दुर्लभ दर्शन हमको और पार्वती को मिल रहा है, दुर्लभ है। संत शिरोमणि मार्कंडे महाराज, वर मांग लो, क्योंकि हम ब्रह्मा और विष्णु वरदायक हैं, वर देने वाले हैं, और कोई ऐसी चीज नहीं जिसका वर न दें।
मार्कंडे ऋषि वर प्राप्त कर लिए, क्या प्राप्त किए? वही जो तुलसीदास जी रामायण में कहते हैं। क्या? जब भरत जी प्रयागराज में पहुंचे, भरद्वाज मुनि ने देखा, तो भरत जी से बोला भरद्वाज जी ने कि देखो, भरत सहित को राम स्नेही, जग जप राम राम जप देही। सारा विश्व राम की आराधना करता है और राम भरत की आराधना करते हैं। ये संत की महिमा है। हम्म? हम्म? तो भरद्वाज ने कहा कुछ मांग लो। कहता छत्री तो मांगता नहीं है, छत्री धर्म मांगने का नहीं है, छत्री तो दान देता है, लेकिन आज मैं भिखारी बन करके मांग रहा हूं। क्या मांगा? अर्थ न धर्म न काम रति गति न चाहो निर्वाण। धर्म नहीं चाहिए, अर्थ नहीं चाहिए, काम नहीं चाहिए, मोक्ष नहीं चाहिए। जन्म जन्म प्रभु राम पद यह वरदान न आन। बार बार जन्म लूं, बार बार भगवान के चरणों में नमन करूं। मार्कंडेय ऋषि ने यही मांगा है शिव जी से, बार बार मैं भगवान के चरणों में स्तुति करूं, आपके चरणों में स्तुति करूं, ब्रह्मा जी के यही वरदान दीजिए और कोई वरदान नहीं चाहिए। भक्त यही वरदान मांगता है। क्यों? जब भगवान का स्मरण करेंगे और भगवान हृदय कमल में स्थापित हो जाएंगे तो जन्मों जन्मों के कलमश भस्म हो जाएंगे। आनंद ही आनंद है, अमर ही अमर है। क्यों? उस कलमश से ही तो मृत्यु और जन्म होता है। जब वही खत्म हो गया, अमरत्व मिल गया अपने आप, मांगने की जरूरत नहीं पड़ी। तो मार्कंडेय जी ने माया का दर्शन किया, उसके बाद शिव जी ने वरदान दिया क्या? एव मस्त कि जन्म जन्म मार्कंडेय जी भगवान के चरणों में अपनी विनम्रता अर्पित करेंगे और कुछ नहीं। अर्थ न धर्म न काम रति गति न चाहो निर्माण, जन्म जन्म प्रभु आन पद यह वरदान न आन।
तो इस प्रकार हम लोगों ने करीब करीब बारहवें स्कंद का मूल तत्व जो है उसका वर्णन हो गया। अब जो चीजें हैं वो हम लोगों के काम की नहीं है। भागवत की सूची, पुराणों की गणना हम लोग के काम की क्या चीज थी? सबसे महत्व की चीज आज के व्याख्यान में थी कि जैसे सूर्य बादलों को बनाता है और प्रकाशित करता है और वही बादल सूर्य को ढक देते हैं, सूर्य के अंश नेत्र को उसका दर्शन नहीं करने देते। उसी तरह ब्रह्म ने ही अहंकार बनाया है और ब्रह्म ही अहंकार को प्रकाशित करता है और वही अहंकार बाधा बनता है जीव को ब्रह्म के दर्शन में। इसलिए एक वस्तु जिसका नाश करना हमें केवल एक, वो है अहंकार। अहम, मैं शरीर हूं, इसका नाश कर देना है। मैं शरीर नहीं हूं, शरीर कोई और है, नाशवान है, नित्य मर रही है, ten to power twelve per second मर रही है, मरती है, बिगड़ती है, बनती है, बिगड़ती है, नित्य प्रलय, यही नित्य प्रलय है। इसलिए हमें क्या करना है, इससे अपने को दूर करके, इस अहंकार से अपने को दूर करके भगवान के गुण, लीला, धाम, श्रवण, कीर्तन, मनन, बस कलयुग में यही आधार है। भागवत महापुराण का जिस्ट यही है कि 24 घंटे स्मरण करो भगवान को, संकीर्तन करो, उनकी लीला को पढ़ो, उनके गुणों को पढ़े, उनको शास्त्रों को पढ़ो, उनके उनकी सारी जो लीलाएं हैं उनका कथन करो, उनका गुणन करो, उनका मनन करो, उनका श्रवण करो, काम बन जाएगा। क्यों? जब आप भगवान मय हो जाएंगे तो भगवान की सायुज्य स्वरूपता मिल जाएगी आपको, जैसे भृंगी कीट को भृंगी की स्वरूपता मिल गई, हाँ? अपने आप। और इतना सरल है, कलयुग जैसा अच्छा युग कोई है ही नहीं है। और इतने सरल तरीके से कलयुग में आदमी को निर्वाण मिल सकता है, फिर भी आदमी भगवान के विमुख होकर के लंपटी, झूठ, विषाद, द्वेष, कलह, सारे अवगुणों से भरा हुआ है।
क्योंकि सारी तामसिक प्रवृत्ति चारों तरफ फैली हुई है कलयुग में। हम्म? वर्ण धर्म नहीं है, आश्रम धर्म नहीं है, कोई ब्राह्मण नहीं, कोई क्षत्रिय नहीं, कोई वैश्य नहीं, सारे शूद्रों का राज होगा। और आप देख रहे हैं शूद्र ही राज करेंगे कलयुग में, ब्राह्मण राज नहीं करेगा। यही है कलयुग। तो इस तरह आज का व्याख्यान को यहीं विराम देते हैं। प्रविश नगर की जय सब काजा, हृदय राखी कौशलपुर राजा, गरल सुधारि पुकरे मिटाई, गोपद सिंधु अनल शीतलाई, गरुण सुमेर रेणु समताही, राम कृपा कर चितवा जाई। जय श्री राम, जय जय श्री राम। और कोई प्रश्न हो तो पूछिए आप।
अग्रवाल साहब रिकॉर्डिंग बंद कर दीजिए।
क्यों?
मैंने पूछना है कुछ।
अरे तो क्यों आप फिर देखिए, यही बात है ना कि आप किससे डर रही हैं?
नहीं नहीं, डर नहीं रही, कुछ प्रश्न है सर।